ट्रेडर्स एक बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, बाय करेंगे हम 125 क्वांटिटी मार्केट पे बाय कर लेते हैं 670 पे। अराउंड 600 के आसपास लॉस चल रहा है। सेटअप वगैरह देख लेते हैं, उससे पहले हम लोग टारगेट वगैरह क्या लगाएंगे ट्रेडर्स वो देखेंगे। लॉन्ग पोजीशन हमने लॉन्ग किया हुआ है ऑलमोस्ट, uh, 670 पे, सो दैट्स our 670। Stop loss हम लगाएंगे ऑलमोस्ट 600 का लेवल, थोड़ा सा उसके नीचे अराउंड, uh, 80 पॉइंट्स का रिस्क थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, फाइव सिक्स हंड्रेड चलेगा, 600 लगा देते हैं। ये बॉटम भी बन रहा है इसका, so our stop loss will be 600। Target हम दे देंगे इजीली। यहाँ पर जो लोगों के स्टॉप लॉस वगैरह पड़े होंगे वहाँ हम स्टॉप अपना टारगेट देने वाले हैं, which is around seven, seven forty five से पहले देना पड़ेगा, seven forty two, seven forty two का टारगेट एंड 600 का स्टॉप लॉस दोनों लगा देते हैं ट्रेडर्स। ऑलमोस्ट 900,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। एग्जिट लिमिट पहले हम टारगेट लगाने वाले हैं, टारगेट रहेगा हमारा अराउंड 742, तो ये हम लगा देते हैं 742 एंड स्टॉप लॉस रहेगा अपना 600 का, stop loss will be around 600। ये हमने अपना स्टॉप लॉस भी लगा दिया 600 का। लेट्स सी, वेट करते हैं। करंटली कॉस्ट के आसपास ही चल रहा है ट्रेडर्स ये। सो ट्रेडर्स अराउंड 862 900 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है अपना। यहाँ पर क्या सेटअप है, सेटअप देखिए बहुत सिंपल है ट्रेडर्स, मैं ये फिर से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रिकॉर्डर का फिर से इशू। देखिए एक्चुअली आज थोड़ी सी लेट मतलब मैं ट्रेड कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट देखिए ट्वेल्व, टू एटीन हो चुका है, बट ठीक है दैट्स ओके। सेटअप वगैरह प्रॉपर मिला मुझे और मैं था भी नहीं ऑफिस में अवेलेबल, तो मैं मोबाइल से ट्रेड करना पसंद नहीं है मुझे, specially when I am doing future trading. तो देखिए ट्रेडर्स ये ब्रेकआउट था आपका, अब यहाँ पर थोड़ा ये स्किपीनेस दिख रहा है, ये, ये थोड़े ग्लिच है। यहाँ पर एक्चुअली एक विक बनी थी ऊपर जो अपनी एंट्री यहाँ पर ट्रिगर करके गई है। अब उसके बाद मैंने वेट किया कि इतनी बड़ी कैंडल बनी है, थोड़ा तो रिट्रेसमेंट करेगा। देखिए ये ब्रेकआउट वाली कैंडल कहाँ पर है, 1402। मैंने ट्रेड कहाँ लिया हुआ है आपको देखेगा ये 1407। तो रिट्रेसमेंट का मैंने वेट किया ऑलमोस्ट ये लेवल्स के आसपास अराउंड। देखिए थोड़ा ही हल्का रिट्रेसमेंट, अगेन ग्रीन कैंडल बनाने लगा यहाँ पर, तो मैंने ट्रेड ले लिया नीचे के लेवल्स पे। रफली मेरे को 10-15 पॉइंट नीचे के लेवल्स पे एटलीस्ट चाहिए था, वो मेरा लाइक अचीव हो गया मोटिव, जो मेरा वेट करने का मोटिव था वो मेरा यहाँ पर अचीव हो गया, तो मैंने ट्रेड ले ली, सिंपल। अब इसके साथ साथ और क्या लॉजिक है, देखिए ट्रेडर्स ये है पूरा सपोर्ट जोन, आपको दिख रहा है ये, मार्केट ने आज बहुत अच्छे से हैमर किया, नहीं तोड़ पाया, फिर अपसाइड मोमेंटम अगेन हैमर किया, नहीं तोड़ पाया, अब फिर अगेन अपसाइड मोमेंटम जा रहा है। अब मार्केट ने देखिए ये लेवल्स पे जो लोगों के स्टॉप लॉस वगैरह पड़े थे वो तो हिट कर दिए हैं। अब जो मोटिव है, अब जो मोमेंटम आएगी लेट्स से अपसाइड की, तो फिर क्या टारगेट रहेगा, ये वाला टारगेट रहेगा लोगों का। ओके, यहाँ पर लोगों ने स्टॉप लॉस वगैरह लगा रखा होगा, या जो यहाँ पर फ्रेश शॉर्टिंग वगैरह करेंगे वो लोग ये स्टॉप लॉस रोकने की कोशिश करेंगे। तो प्रोबेबिलिटी मेरी हाई है यहाँ पर सक्सेस की। क्यों? क्योंकि बहुत अच्छे सेटअप्स के साथ मैंने काम किया है। सपोर्ट जोन पे ब्रेकआउट है, वॉल्यूम्स अच्छे हैं, यहाँ पर भी सपोर्ट जोन की तरह पूरा रिएक्ट किया हुआ उसने, तो बहुत अच्छी प्रोबेबिलिटी है। लेट्स सी, करंटली अगर हम देखें तो अराउंड कॉस्ट के आसपास ही चल रहा है, सेवेंटी, सेवेंटी फाइव, सिक्स हंड्रेड का अपना यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा है। टारगेट लगाया हुआ है मैंने यहाँ पर 742 का एंड स्टॉप लॉस हमने मेंटेन किया हुआ है 600 का। ऑलराइट, सो वेट करते हैं ट्रेडर्स, जैसे मोमेंटम होता है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ। Traders, bank Nifty back to pavilion, 714, 706, around 5100 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। टारगेट हमने लगाया हुआ है 742 का, जो कि ऑलमोस्ट यहाँ पर देखेगा हमको, बस ये जो हर्डल है क्रॉस कर देना चाहिए, जो सेलर्स की एरिया है ये क्रॉस कर देता है तो नेक्स्ट इसका हर्डल ये रहेगा। उससे पहले पहले हमको निकलना है क्योंकि अपना टारगेट उससे पहले पहले है। 742 के आसपास टारगेट है अपना एंड 3700 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। So what we will do, एक बार ये हर्डल को जो 710 का एक बार ब्रेक कर देता है, एक ग्रीन कैंडल बन जाती है। So what we will do, यहाँ से लेके हम एटलीस्ट स्टॉप लॉस यहाँ तक लेके आएंगे, which will be around 630। तो अपना यहाँ पर 30 पॉइंट्स का रिस्क कम हो जाएगा। मंडे का दिन सही, लास्ट थर्सडे का दिन सही नहीं रहा, फ्राइडे को छुट्टी थी, मंडे के दिन पे <clears throat> हम लोगों ने लॉस किया हुआ है, तो रिस्क हम अपनी थोड़ी कम करते हुए चलेंगे। एक सर्टन लेवल्स के बाद, ये क्रॉस होने के बाद रिस्क कम कर दूंगा मैं अपनी। ओके, three one, three one two five, छब्बीस सौ सत्ताईस सौ के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। 740 एंड ये अपना टारगेट अचीव हो चुका है। सबसे पहले हम इसको कैंसिल कर देंगे। सो ट्रेडर्स, बुक किया हमने nine thousand rupees, almost seven forty two, just अभी ये ट्रिगर हुआ है, ठीक है, दैट्स ओके। सेटअप देख लेते हैं ट्रेडर्स। सेटअप यहाँ पर बना हुआ है और बहुत अच्छा मोमेंटम आया हुआ है यहाँ पर। अपना टारगेट था 742, 772 के आसपास, दैट्स ओके। इससे ज़्यादा लालच नहीं करनी है। जो हमने ये चीज़ सोची ट्रेडर्स यहाँ पर, अगर आप ध्यान दोगे, जो मैं आपको समझा रहा था कि ये लेवल्स को एक बार अगर क्रॉस कर देता, जो कि ये विक एरिया है, जो कि सेलर्स का जोन है, वो क्रॉस कर देता तो नेक्स्ट डेस्टिनेशन क्या होगा इसका, ये वाला होगा। और देखिए उसने उसी को ही अटैक किया प्रॉपरली ये लेवल्स पे। अब यहाँ पर लोगों के स्टॉप लॉसेस गए ये लेवल्स पे। अब हो सकता है कि यहाँ से रिट्रेसमेंट आ जाए, यहाँ पर जो लोगों की स्टॉप लॉस वगैरह पर है, क्योंकि आज अगर मार्केट को आप डेली देखोगे, डेली चार्ट उसका, तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिखेगा इट्स अ डोजी। कल भी मार्केट कंफ्यूज था, आज भी मार्केट कंफ्यूज्ड है। और क्यों कंफ्यूज्ड है? सिंपल रीजन है ट्रेडर्स। देखिए इसने ये एंगल ऐसा बनाया। ऐसे मार्केट पे एक मैं आपको गोल्डन रूल बता देता हूँ ट्रेडर्स, अगर आप उसको सीख गए, अगर फॉलो करते हो तो बहुत अच्छी बात है। पर्सनली मैं फॉलो नहीं करता हूँ, क्यों? क्योंकि I am a intraday trader, इसलिए मैं उसको फॉलो नहीं कर पाता हूँ। बट बहुत दिल होती है मुझे कि ये चीज़ को फॉलो करूँ मैं। अगर जब भी मार्केट आपको ऐसा दिखे कि बैक टू बैक रैली हुई है और एक दो दिन से डोजी आपको दिख रहा है, ठीक है, मतलब back to back upside rally हुई है और डोजी दिख रहा है, तो आप छोटे स्टॉप लॉस, मतलब लेट्स से अगर बैंक निफ्टी का एग्जांपल लेते हैं तो हर लेट्स से कि एक अप मूव पे शॉर्ट करो, 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाओ, ठीक है, सिर्फ 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस, ज़्यादा नहीं, हिट हो जाए फिर 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाओ। अगर आप ऐसे करते हो और कोई सर्टन लेवल्स पे, ऐसा नहीं कोई रैंडम लेवल्स पे, जैसे भी लेट्स से हमने इसको ऐसे बना दिया, ठीक है, ऊपर से लेकर नीचे तक फीवो बना दिया। अब कैसा है कि ये 50% का रिट्रेसमेंट है, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि चलो ये लेवल्स पे हमने शॉर्ट किया, 100 पॉइंट का रिस्क, थोड़ा और ऊपर गया, ये लेवल्स पे हमने शॉर्ट किया, 100 पॉइंट्स का रिस्क। मैक्सिमम कहाँ तक कर सकते हैं? 618 तक कर सकते हैं। क्या क्या फायदा होगा ऐसे करने से? बहुत सिंपल फायदा होगा आपका। अगर आपका लेट से दस, लेट से आपने 10 ट्रेड लिया, ठीक है, 10 में से आपके 9 बार आपके स्टॉप लॉस हिट हो गए, जो कि बहुत रेयर है, इतना होता नहीं है, मार्केट आ जाता है नीचे, हम लोग वर्स्ट पकड़ते हैं, तो आपका यहाँ पर कितना 900 पॉइंट्स का रिस्क हुआ। बट जब वो फॉल करेगा ना ट्रेडर्स, आपको आराम से 1200 1500 पॉइंट्स के आसपास दे देता है वो, ठीक है। मार्केट का ये रूल होता है, मार्केट जब ऊपर जाता है बहुत स्लोली एंड स्टेडीली जाता है, जब गिरता है वो बहुत अच्छे कैंडल्स लाइक दिस, ये आपको दिख रहा है लाइक दिस। आपको हमेशा जब भी क्रैश डाउन होता है तो आप उसकी कैंडल की साइज देखोगे तो आपको समझ में आएगा, देखिए ये हो गया, ये हो गया, तो that will be like positional, okay. तो ये इंट्राडे के लिए नहीं है, ये पोजिशनल के हिसाब से जस्ट अ थॉट मैंने आपको बताया ये चीज़ कि अगर आप हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स का रिस्क पकड़ के भी चलते हो, अगर आप वर्स्ट केस सिनेरियो 9 बार आपका स्टॉप लॉस हिट होता है, जो कि मुश्किल है क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इतनी गैप भी नहीं है, इसके बाद आपको नहीं लेना है ट्रेड, ठीक है। 50% तक आपको ट्रेड लेना है, 61.8% के बाद आपको ट्रेड नहीं लेना, जो ये रूल जो है आपको पता वो नहीं फॉलो करना है, क्योंकि ये क्रॉस कर देगा तो मतलब वो ट्रेंड चेंज कर चुका है। यहाँ पर ये सबसे बेस्ट एरिया होता है ये strategy अप्लाई करने के लिए। हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स का रिस्क रखो आप, हिट होता है फिर शॉर्ट करो, फिर 100 पॉइंट्स का रिस्क रखो। लाइकवाइज जब वो रिवर्स जाएगा वो तो आपको आराम से 1200 पॉइंट्स के आसपास आपको ईजी टू वे दे देगा, ठीक है। अब इस पे कंट्रोवर्सी क्रिएट मत करना कि सर मैं कैसे करूँ ये करूँ, जस्ट मैंने आपको एक सिंपल एक लॉजिकल ट्रेड सेटअप बताया कि ऐसे लाइक करते हैं पोजिशनल ट्रेडर करते हैं ऐसा कि जब भी उनका लॉस होता है छोटा छोटा लॉस देते हैं, और जब मार्केट टर्न अराउंड करता है तो उनका one shot thousand twelve hundred fifteen hundred points के आसपास ऐसे प्रॉफिट बन जाता है, ओके। ये पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए, रिटेल ट्रेडर्स के लिए नहीं हो सकता, जैसे रिटेल ट्रेडर्स बोल रहा हूँ, ये लेट्स से इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए नहीं हो सकता ये सेटअप, क्योंकि हम इंट्राडे कर रहे हैं, सेम डे पे हमको बाय और सेल वगैरह करके खत्म कर देना अपने को एक ही दिन के अंदर। ये पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए कि नेक्स्ट लेट्स से कि अगर यहाँ से फॉल आता है तो ये लेवल्स ये लेवल्स तो ईजिली आएगा वो, फॉल आता है तो, क्योंकि ये एक मूव हो गया, दूसरा रिट्रेसमेंट वाला मूव अगर हम देखते हैं, अगर हम वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए बॉटम से लेके अपसाइड, तो मतलब अगर वो रिट्रेसमेंट 50% भी करता है यहाँ तक, तो अराउंड देखिए वो 1400 पॉइंट्स के आसपास है, तो कि बहुत अच्छे से चल सकता है वो, करेक्ट। आ जाते हैं अभी आज के हमारे सेटअप के ऊपर। देखिए कहाँ ट्रेड लिया हमने, ट्रेड लिया हुआ है 1407.2, ठीक है। आ जाते हैं, देख लेते हैं। आई थिंक ये ब्रेकआउट तो था ही था अपना। एक तो देखिए ये ब्रेकआउट है, अब इसके साथ साथ क्रॉस कंफर्म करते हैं तो ये भी ब्रेकआउट बनता है, ओके। ये हो गया डबल कंफर्मेशन वाला ब्रेकआउट। अब ब्रेकआउट के बाद देखिए ये ऑलमोस्ट यहाँ ट्रिगर हुआ है एंट्री अपनी हाई के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ ट्रिगर हुआ है, इतना हाई के ऊपर लूँ, बैक टू बैक रैली हो चुकी है, तो वेट करना पड़ेगा। तो थोड़ा ही मैंने वेट किया, ज़्यादा वेट नहीं किया। क्यों? क्योंकि ये थी एग्जॉस्शन वाली एरिया, ठीक है। तो मैं ऐसे बिलीव कर रहा था कि अगर उसको ब्रेक किया है, रीटेस्ट किया एंड फिर अप मूव आएगा, ये मैंने सोच के यहाँ पर ऑलमोस्ट 1406 या 7 के आसपास जैसे ग्रीन कैंडल बनी तो मैंने वहां पर ले लिया, ठीक है। ये हो गया रीजन नंबर वन की ब्रेकआउट था। रीजन नंबर टू ये है पूरा सपोर्ट एरिया ट्रेडर्स, ठीक है। ये है पूरा सपोर्ट एरिया। मार्केट ने यहाँ हैमर किया, नहीं ब्रेक पर कर पाया, फिर अपसाइड मोमेंटम, फिर देखिए यहाँ हैमर किया, इतनी अच्छी कैंडल बनने के बाद भी मार्केट इसको ब्रेक नहीं कर पा रही है जोन्स के आसपास। यहाँ पर बायर्स बैठे हुए हैं उनको ऊपर लेके जाने के लिए। तो क्लीन एंड सिंपल सेटअप था, सपोर्ट प्लस यहाँ पर डबल हैमर हो चुका है एंड ब्रेकआउट भी आया। तो प्लेन एंड सिंपल सेटअप, कुछ इसमें रॉकेट साइंस मैंने नहीं यूज किया है। और ट्रेडर्स ऑप्शंस का भी मैं अपडेट दे देता हूँ। जो कल की मेरी ट्रेड थी वो मैंने एग्जिट की, टेलीग्राम पे मैंने वो चीज़ को अपडेट कर दिया था। और आज मैंने ये फ्रेश ट्रेड बनाई है Fyers के लिए, ये मैं होल्ड करता हूँ। अगर मुझे at the end of the day या दो दिन बाद अच्छा प्रॉफिट दिखता है, ऑलमोस्ट प्रीमियम इसके पूरे जीरो के आसपास आ जाते हैं, तीन चार तीन चार पाँच रुपये तक आ जाते हैं, तो मैं उसको एग्जिट कर देता हूँ, उसको ज़्यादा मैं होल्ड नहीं करता हूँ। और अगर Upstox जो इंट्राडे करता हूँ मैं ऑप्शंस के अंदर ज़्यादा ट्रेड नहीं किया है मैंने, वो उसको भी ऑलमोस्ट मैंने आज 5000 के आसपास बुक करके ख़त्म कर दिया है, क्योंकि मोमेंटम जो थोड़ी वाइल्डनेस जो चल रही है, वॉलेटिलिटी जो ज़्यादा बहुत ज़्यादा टफ चल रही है, और आज का एक्सपायरी मतलब अभी एक्सपायरी भी आने वाला है, तो वहाँ पर मुझे अपना रिस्क एपेटाइट बचा के रखना है, तो इसलिए मैं ज़्यादा रिस्क वगैरह नहीं ले रहा हूँ ऑप्शंस में। अराउंड 5000 के आसपास मैंने यहाँ पर बुक किया हुआ है, यहाँ पर अराउंड 700 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। एंड यहाँ पर तो आपके साथ मैंने डिटेल में डिस्कशन कर दिया नाइन थाउजेंड रुपीज़। अब दो चीज़ें हैं, एक कोई बोलता है कि फिबोनाची के ऊपर वीडियोस बनाओ, फिबोनाची के ऊपर वीडियोस मेरा लाइंड अप है, आगे चल के मैं बनाने वाला हूँ। सिर्फ वीडियो क्रिएट करके आपको नहीं देना है, क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करने की मेरी आदत है। मैं ट्राई करता हूँ कि आपको जितना हो सके क्वालिटी कंटेंट दूँ, तो वो इन फ्यूचर ज़रूर मैं बनाने वाला हूँ। थोड़ा मुझे फ्री हो जाने दीजिए, बहुत सारी चीज़ों में फंसा हुआ हूँ मैं।
अब उसके बाद दूसरा कोई बोलता है कि सर ये ऑप्शंस वाले ट्रेड भी हमको एक्सप्लेन करो। ऑप्शंस वाले ट्रेड्स मैं एक्सप्लेन थोड़े बहुत नहीं करूंगा। क्यों नहीं करूंगा? क्योंकि यहाँ पर मैं आपको पूरा अपना ऑर्डर बुक दिखा रहा हूँ। तो अगर आप ऑप्शंस के थोड़े बेसिक नॉलेज भी जानते हो तो you will clearly understand what I am trying to do over here, क्या मेरी strategy है, वो बहुत सिंपल वे में आपको समझ में आएगा। नहीं समझ में आता है तो डोंट वरी, मेरा प्लान है आगे चल के डेडिकेटेड पूरी सीरीज बनाने वाला हूँ ऑप्शंस की, आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। Okay, I am not going to teach individually कि ऑप्शंस क्या है क्या नहीं है, मैं इसके लिए डेडिकेटेड सीरीज बनाने वाला हूँ। तो ऑलराइट, तो लाइक ज़रूर कर देना इस वीडियो को, न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। Thanks for watching, will see in the next video.